आपका हमारे योटूब चैनल सलाइब मास्टर में और आज हम सेखने वाले हैं कि एक पुरानी कुर्टी से कैसे नई कुर्टी बना है तो हमने कुर्टी को खोल लिया है यानि इसके हाथ अलग कर दिये पैर अलग कर दिये पैर जो इसमें होते ही नहीं है सामने का पला लग कर दिया और बैक का पला लग कर दिया है इश्क और मुष्क कभी छुपता नहीं कपड़ा है कि बराबर बिष्टा ही नहीं फिर भी मैंने कोशिश करके इससे बिच्छा लिया है यह पुरानी कुरती नहीं कुरती है अपनी रेडिमेट की शॉप है तो बहुत सारी चीजों में कुछ चीज़े होती है जो खो जाती है इसके साथ का सिट खो गया था यह अकेली बच्ची पुड़ी थी तो हमने चलो पुरा देखिएगा मजा आजाएगे कपले को थोड़ा चमका लीजिए प्रस करने ना भूल अपने कप शोल्डर का सीधा निसान लगा लेंगे कि ऊपर का निसान हम 14 इंच के लगाएंगे जो आदा इंच नीचे दब जाएगा और आदा इंच उपर दब जाएगा तयार आएगा 13 इंच तो आएज आंएगे हैं यहने प tienes야 कि हम लगाने जा रहें जह घ्यांज आदा इस है तो ऊसका आदर छोगा आदा के उसको अधा साथ होतों है तो और साथ इंच निशान होए है करब 23 अधे हो रूसकर अधा साड़े छे उर्ट n आतर शोल्ड कर निशाना 5 इंच से लगाएं और यह और मोल का निशान लगाएं यह हंब का जाल्का स Week डिए ताकि कंदी सही आज़ा है कि यहां से अर्मोन का राउंड शेट देए इसके आगे कुछ नी करना सीधा रखते हैं तो तो टाइन सीधा कर्टिंग वाद हल्का से क्रॉस करते हैं यह हमारा उपर का हिस्ता कड़ चुका है अब हम नीचे के हिस्ता काटने जा रहे हैं तो हमने कपड़े को सीधा कर लिया है और जितने हमें उपर के हिस्ता काटाता यानि कि तैयार तेरा आएगा तो तेरा इंस निकाल के बागी की लंबाई नाप लेंगे मैंने इसमें चौते से लगाया निशान क्योंकि मुझे दो इंचोड़ा मोड़ना है अगर आप जितना मोड़ते हैं उचना कम करके निसान लगा सकते हैं यानि लंबा है इसके तकरीवन तयार बदती सिंच करनी है लेकिन आप जोड़ा मोड़ेंगे तो उतना एक्स्टा क काट दिया और नहीं मौने है तो फिर कम कर दें और इसमें कुछ भी निगाना चुक मर की ना पर उससे जाज डबल खपड़ा का लिपाट देना है यानि कमर की नाप छबी सिंचे तो मैं उसका डबल काट देना है जो भी बनता हो कमर मैं कट कर लिया कर देना है झाल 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 झाल